Jharkhand में एक नया विवाद विश्व प्रसिद्ध देवड़ी मां के मंदिर को लेकर सामने आया है। एक दिन अचानक ऐसा हुआ कि आदिवासी संगठन के कुछ लोग आए, उन्होंने दावा किया कि ये मंदिर नहीं सरना स्थल है, यानी देवड़ी दिरी है। उनका कहना था कि ये आदिवासी संगठनों के हाथ में इसका प्रबंधन या संचालन होना चाहिए और इसी बात को लेकर उन्होंने पांच बजे भोर में Devri mandir में ताला मार दिया था। जब स्थानीय लोग पहुंचे, पुजारी पहुंचे, वहां उन्होंने ताला देखा तो पुलिस प्रशासन को सूचना दी गई। पुलिस प्रशासन ने आकर ताला तोड़वाया, लेकिन इसके बाद स्थानीय लोगों का आक्रोश भड़क उठा और उस आक्रोश को देखते हुए आज स्थानीय लोगों ने बंद बुलाया था। तमाड़, बुंडू और अणकी के तमाम बाजार बंद रहे। खासकर तमाड़ और बुंडू में इस बंदी का असर देखने को मिला। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है, जिन लोगों ने बंद बुलाया था उन्होंने उन लोगों की तत्काल गिरफ्तारी की मांग की है जिन लोगों ने, जिन आदिवासी संगठन से जुड़े लोगों ने वहां पर तालाबंदी की थी, उनकी गिरफ्तारी की मांग की गई है। तो सवाल इस बात पर इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि इससे पहले जब रघुवर दास की सरकार थी तो तमाड़ और खूंटी के इलाके में पत्थलगढ़ी आंदोलन खूब जोर पकड़ चुका था। अब सवाल इस बात को लेकर खड़े हो रहे हैं कि क्या यहाँ जो आदिवासी संगठन और हिंदू श्रद्धालु आमने सामने होने की स्थिति दिखाई दे रही है, तो क्या कुछ मायने इसके इस तरह से हैं? मदन, देखिए, बंदी आज जबरदस्त रही है और तमाम दुकानें वहां की बंद रही हैं, बुंडू तमाड़ अड़की की।
देखिए, सीधे तौर पर यह आस्था से जुड़ा हुआ विषय है। अब जो ये नया विवाद हुआ है, क्योंकि पूजा कोई अचानक नहीं शुरू हुआ है, एक लंबे समय से पूजा वहाँ पर हो रहा है और प्रसिद्ध मंदिर है, तो यहाँ पर दूर दूर से श्रद्धालु भी पहुँचते हैं। भारतीय क्रिकेटर जो पूर्व के कप्तान भी रहे हैं, महेंद्र सिंह धोनी के नाम से भी वो मंदिर जो है काफ़ी फेमस हुआ, क्योंकि वो बड़े भक्त हैं वहाँ माँ की और वो लगातार वहाँ जाते हैं। तो ऐसे में जो प्रसिद्धि है, अब उसमें सरकार की तरफ से भी पहल की जा रही है कि मंदिर के सौंदर्यीकरण के लिए लगभग आठ करोड़ रुपए का बजट एक प्रावधान किया गया है और उससे खर्च करने थे। अब जब ये पैसे खर्च करके मंदिर के सौंदर्यीकरण के लिए वहां पर पहुंचते हैं लोग, तब जाकर के विरोध के स्वर जो है बुलंद होते हैं और फिर ताला जड़ा जाता है। अचानक अगर ये बातचीत होती, पुजारियों से पूछा जाता या फिर स्थानीय लोगों से बैठ मिल बैठकर बातचीत होती, तो या फिर इतना बात आगे नहीं बढ़ता। लेकिन अचानक सीधे आकर के ताला जड़ना, ये लोगों में एक उबाल का विषय बना है, गुस्सा का, आक्रोश का विषय बना है। और इसी के विरोध में आज जो है आसपास के तमाम बाजार जो है बंद रहे। प्रशासन को भी काफी मशक्कत के बाद जो है कल ताला खोलना पड़ा और फिर पूजा प्रारंभ करना पड़ा। हालांकि दोनों पक्षों की अपनी अपनी दलील है। वो कह रहे हैं कि नहीं, पूजा स्थल है, यहाँ पर जो है पूजा पहले से होता आ रहा है, जिस पद्धति से होता है उसी से होता रहे, उसमें कोई बदलाव ना हो।
जानकारी तो ये भी है कि वहाँ पुजारी भी पाहन
बिल्कुल मदन, हम ये सालों से मतलब पुरखे जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग रहे उनसे भी ये सुनते आए हैं कि वहां जो पूजा होती है वहां पाहन और पंडा यानी ब्राह्मण और आदिवासी पाहन दोनों की मौजूदगी होती है और दोनों ही पुजारियों के साथ ही मां देवड़ी की पूजा होती है। जितने भी श्रद्धालु जाते हैं तो वहां पाहन, और ये सौहार्दपूर्ण तरीके से सदियों से यह परंपरा चली आ रही है। तो ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर कौन लोग इस सौहार्द को नुकसान पहुंचाने की कोशिश में लगे हैं।
बिल्कुल, अब प्रशासन को इसके पीछे की वजह जानना होगा, जांच करना होगा कि आखिर ये साजिश है या फिर एक तरह से सामाजिक मांग है, ये स्पष्ट रूप से सामने लाना होगा। और फिर बीच का रास्ता क्या निकलता है, क्योंकि जो आस्था और विश्वास से जुड़ा हुआ चीज है उसमें कोई भी समझौता करने को तैयार नहीं होगा। जो पूजा की पद्धति है, अगर पाहन पहले से पूजा कराते हैं, पंडा, पंडा पहले से पूजा कराते हैं, तो आखिर ऐसी बदलाव की क्या स्थिति आ गई? ये अगर ट्रस्ट ही बनता है या फिर प्रशासन के देखरेख में ही वहाँ अगर विकास के काम होते हैं तो इससे नुकसान क्या है? क्या उसे दूसरे जगह स्थानांतरित तो नहीं किया जा रहा? कोई ऐसा बदलाव तो नहीं कि उसके मूल रूप या संरचना में कोई परिवर्तन आ जाए? तो जब ये चीजें नहीं हैं तो फिर इतने विकास और विरोध के स्वर बुलंद नहीं होने चाहिए। अब सबकी अपनी अपनी दलीलें हैं, प्रशासन को जरूर निष्पक्ष होकर के इसमें काम करना चाहिए और मामले को जल्द से जल्द सुलझा लेना चाहिए।
वाकई में ये सरकार के सामने, स्थानीय प्रशासन के सामने बड़ी चुनौती है कि इस विवाद को वो कैसे सुलझाती है, क्योंकि करोड़ों लोगों के आस्था का केंद्र है Devri mandir और वहां इस तरह की किसी भी बात का होना या किसी विवाद को जन्म देना अपने आप में बड़ा सवाल है। देखने वाली बात यह होगी कि प्रशासन इस विवाद को कैसे सुलझाता है। फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए News 22Scope। नमस्कार।